दोस्तों, सामने आया एक और बड़ा राज। Anirudh को पता है कि Jhanak जिंदा है और आश्रम में है। जी हाँ दोस्तों, Anirudh जानता है कि Jhanak उसी आश्रम में है जहाँ पर वो घूंघट वाली औरत से मिल के आया था। Anirudh को पता लग गया था कि उस घूंघट के पीछे Jhanak ही है, लेकिन अभी वो किसी को ये शो नहीं कर रहा कि वो जानता है कि Jhanak जिंदा है। ऐसा इसलिए है ताकि सबको यही लगे कि Jhanak मर चुकी है और Anirudh एक बहुत तगड़ी प्लानिंग कर रहा है। दरअसल दोस्तों, Anirudh Jhanak के साथ विदेश जाकर और वहां पर अपनी नई ज़िंदगी शुरू कर कर वहीं पर बसने की प्लानिंग कर रहा है। Anirudh ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि Anirudh जानता है कि Anirudh के घर वाले और Arshi कभी भी Jhanak और Anirudh को एक नहीं होने देंगे, इसीलिए वो चुपचाप देश छोड़कर Jhanak को लेकर बाहर चले जाना चाहता है। Anirudh बस इसी वेट में है कि कब Anirudh और Jhanak का वीज़ा लग जाए और वो बाहर चले जाएं, ताकि सबको ऐसा लगे कि Jhanak तो मर चुकी है और Anirudh बाहर जाकर अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत कर चुका है। और तब तक ये सब मामला ठंडा भी हो चुका होगा। Anirudh Arshi को डाइवोर्स दे देगा और सबको यही लगेगा कि Jhanak को गए हुए काफ़ी समय हो गया है और Anirudh अब मूव ऑन कर चुका है। सब यही सोचेंगे कि वो अब अपने काम में अपना मन लगा रहा है और इसीलिए वो कंपनी की तरफ से आए ऑफ़र को एक्सेप्ट करके बाहर चला गया है। और सभी को तो यही लग रहा है कि Jhanak मर चुकी है, इसलिए तेजस और Shristi को भी पुलिस Jhanak के इल्ज़ाम में जेल में डाल देगी और वो दोनों भी कभी बाहर नहीं निकल पाएंगे और Anirudh और Jhanak का कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे और Anirudh और Jhanak फाइनली एक हो जाएंगे। दोस्तों, क्या आप भी चाहते हैं कि Jhanak और Anirudh एक हो जाएं? अगर हाँ तो आप हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएं।